हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma YouTube चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग थंबनेल देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि मैं आपको इस वीडियो में क्या बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से ITI परीक्षा 2020 के बारे में कि आप लोगों का first year, second year, back semester exam आप लोगों का कब तक लिया जाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों का 2 नवंबर से एग्ज़ाम होने वाला था, लेकिन अब वो पोस्टपोन्ड यानी कैंसिल कर दिया गया है। अब आप लोगों का एग्ज़ाम कब तक लिया जाएगा, आप लोगों का ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा या फिर ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा, और आप लोगों का एग्ज़ाम कब तक लिया जाएगा, ये मैं आप लोगों को बिल्कुल प्रूफ के साथ आप लोगों को बताने वाला हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का दिल्ली में ऑनलाइन माध्यम से एक मीटिंग रखी गई थी। ऑनलाइन मीटिंग में डीजीटी ने लिया बड़ा फैसला, 2 नवंबर से होने वाली परीक्षा हो गई कैंसिल, नया TIME TABLE हुआ जारी। अब ऑनलाइन एग्जाम होगा या फिर ऑफलाइन एग्जाम होगा, मैं आपको सभी डाउट आपका क्लियर कर देने वाला इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से देखिएगा, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। अगर आप लोग थोड़ा भी स्किप करते हैं तो आपको वीडियो समझ में नहीं आने वाला है। तो फ्रेंड्स अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबा लीजिएगा और साथ में बेल घंटी को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा, आप तक सभी जानकारी सबसे पहले पहुंचती रहेगी। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, फाइनली आप लोगों का एनसीवीटी डीजीटी ने आप लोगों का एग्जाम रिगार्डिंग एक नोटिस जारी कर दिया है कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब तक लिया जाएगा और आप लोगों का एडमिट कार्ड वगैरह कब तक आएगा, इसमें आपका सब मेंशन किया गया है। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, दिया गया है आज दिनांक 21/10/2020 को डीजीटी भारत सरकार ने नई दिल्ली द्वारा परीक्षा संबंधित मुद्दों पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मीटिंग की गई, जिसके मुख्य सारांश बिंदु निम्नानुसार रहे। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का 21 अक्टूबर 2020 को डीजीटी भारत सरकार ने नई दिल्ली में आप लोगों का परीक्षा रिगार्डिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मीटिंग रखी थी। तो उसमें आप लोगों का जो एग्जाम रिगार्डिंग यहाँ पे आ रहा है, आप लोग फर्स्ट में देख पा रहे हैं, कोरोना महामारी के कारण लंबित रही जनवरी फरवरी परीक्षा 2020 एवं मुख्य परीक्षा जुलाई अगस्त 2020 को नवंबर 2020 के चतुर्थ सप्ताह से करवाया जाना प्रस्तावित है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का कोरोना महामारी के वजह से ही आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन यानी रद्द किया गया था। अब आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो नवंबर के चतुर्थ सप्ताह से करवाया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोगों का 23 तारीख से आप लोगों का एग्ज़ाम करवाया जाएगा, जो कि आप लोगों का नवंबर में लिया जाएगा आप लोगों का एग्ज़ाम। और आप लोग यहाँ पर सेकंड में देख पा रहे हैं, दिया गया है वार्षिक पद्धति की परीक्षाएं कंप्यूटर बेस्ड करवाया जाना प्रस्तावित है। अब बात कर रहे हैं आप लोगों का एग्जाम ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन, अर्थात थ्योरी और engineering drawing, employability skill, workshop calculation की परीक्षाएं डीजीटी द्वारा चयनित एजेंसी के माध्यम से कंप्यूटर बेस्ड कराई जाएगी। जैसा कि आप लोगों का इसमें दिया गया है कि जितने भी छात्र फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के हैं उनका जो एग्जाम लिया जाएगा theory, employability skill, workshop calculation and science की परीक्षाएं डीजीटी द्वारा चयनित एजेंसी के माध्यम से कंप्यूटर बेस्ड यानी आप लोगों का एग्जाम ऑनलाइन माध्यम से इन थ्री सब्जेक्ट का आप लोगों का एग्जाम ऑनलाइन माध्यम से लिया जाएगा, जिनका रजिस्ट्रेशन एवं परीक्षा शुल्क एजेंसी द्वारा पोर्टल के माध्यम से लिया जाएगा। साथ ही प्रायोगिक एवं इंजीनियरिंग ड्राइंग की परीक्षा राज्य निदेशालय द्वारा संपादित कराई जाएगी, जिसके लिए संस्थान स्वयं को ही निम्नानुसार परीक्षा केंद्र रखा जाना प्रस्तावित है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग जहां से ITI कर रहे हैं जिस कॉलेज से, आप लोगों का सेल्फ सेंटर पर आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। आप लोगों का जो इंजीनियरिंग ड्राइंग का एग्जाम होगा वो आपका ऑफलाइन माध्यम से ही लिया जाएगा और आप लोगों का theory, employability skill, workshop calculation and science का ऑनलाइन माध्यम से आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। और आप लोगों का जो प्रैक्टिकल है और इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो एग्जाम है वो पहले की तरह ऑफलाइन माध्यम से ही लिया जाएगा। इसके बाद आपका इसमें दिया गया है, यदि संस्थान नियमानुसार एनसीवीटी से एप्लीकेटेड है, इनका परीक्षा शुल्क राज्य निदेशालय द्वारा प्रति प्रशिक्षार्थी दो सौ रुपये लिया जाएगा, जबकि सेमेस्टर प्रणाली की परीक्षाएं पूर्व की भांति ही ओएमआर बेस्ड पर करवाया जाना है। इन प्रशिक्षार्थी को परीक्षा शुल्क पाँच सौ रुपये ही रहेगा। जैसा कि फ्रेंड्स जो छात्र सेमेस्टर वाले हैं या फिर जिनका बैक एग्जाम है उनका जो एग्जाम होगा पहले की तरह ऑफलाइन माध्यम से ओएमआर बेस पर ही करवाया जाएगा, आप लोगों का इस नोटिस में दिया गया है। और जिनका ऑनलाइन एग्जाम होगा यानी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वालों का, तो उनका जो फीस लगेगा उनको 200 फी पे करना पड़ेगा। और जो सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनका तो पहले की तरह पाँच सौ रुपये ही उनको पे करना पड़ेगा। इसके बाद आपका थर्ड में दिया गया है, वार्षिक पद्धति की कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की तैयारी हेतु डीजीटी द्वारा Nimmi mock test mobile app तैयार किया गया है, जिसके संबंध में पूर्व में ही आरसीवीईटी जोधपुर द्वारा सभी संस्थानों को सूचित किया जा चुका है कि डीजीटी के अधिकारियों पुनः निर्देशित किया गया है कि उक्त ऐप पर प्रशिक्षणार्थी को अधिक से अधिक मॉक टेस्ट की एक्सरसाइज कराई जाए ताकि वे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए पूर्ण तैयार हो सके। उक्त ऐप में मॉक टेस्ट के प्रश्न पत्र का पैटर्न उसी प्रकार से है जैसा कि परीक्षा के प्रश्न पत्र आएगा। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का एक ऐप तैयार किया है एन डीजीटी ने, और उस पर आपका मॉक टेस्ट भी करवाया जाता है, जो कि आप लोगों का बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आप लोगों का ऑनलाइन एग्जाम में। आप लोग का जैसे आप लोग उस पर एग्ज़ाम देते हैं सेम उसी प्रकार आप लोगों का ऑनलाइन एग्ज़ाम में भी आप लोगों का क्वेश्चन आएगा। तो I hope आप लोग वो ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उसमें अपना एग्ज़ाम रिगार्डिंग प्रैक्टिस भी करना स्टार्ट कर दीजिए। और फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं दिया गया है प्रशिक्षणार्थी को अच्छे परीक्षा परिणाम के लिए निम्मी मॉक टेस्ट ऐप पर अधिकाधिक अभ्यास आवश्यक है। डीजीटी रिकॉर्ड के अनुसार पिछले आठ दस दिनों में राज्य के ट्रेनर एवं ट्रेनीज ने मॉक टेस्ट करवाए में अच्छी प्रगति दर्ज की है, परंतु अभी भी आशानुरूप प्रगति नहीं हो पाई है। अतः सभी संस्थान अनुदेशकों के माध्यम से मॉक टेस्ट का Nimmi mock test app schedule बनाकर मॉक टेस्ट आयोजित कराएं। और फ्रेंड्स आपका फोर्थ में दिया गया है, आप लोग देख पा रहे हैं दिया गया है डीजीटी भारत सरकार नई दिल्ली द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में यह भी निर्देशित किया गया है कि भविष्य में मार्कशीट आदि में यदि कोई संशोधन करवाना है तो उसकी प्रक्रिया ऑनलाइन पोर्टल द्वारा स्वयं प्रशिक्षणार्थी द्वारा निर्धारित शुल्क के साथ संपन्न की जाएगी। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का डीजीटी ने बहुत ही बड़ी खुशखबरी दी है ITI छात्रों के लिए कि अगर उनके मार्कशीट में कोई मिस्टेक हो जाता है, उनको संशोधन करवाना होता है तो वो लोग खुद ऑनलाइन कर सकते हैं, बस उनको थोड़ा पे करना पड़ेगा पेमेंट, और वो लोग अपना स्वयं संशोधन कर लेंगे। यह बहुत ही बड़ी खुशखबरी है ITI स्टूडेंट के लिए। इसके बाद आपका इसमें दिया गया है जिसकी विस्तृत गाइडलाइन डीजीटी से प्राप्त होते ही सभी संस्थानों को भिजवा दी जाएगी। अतः मार्च 2020 से ट्रेनीज के डाटा में किसी भी प्रकार का संशोधन आरसीबीई टी को भेजे गए प्रार्थना पत्र एवं दस्तावेज पर किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की जाएगी। सभी प्रकरणों का निस्तारण ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से होगा। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का ऑनलाइन माध्यम से लिया जाएगा और आप लोगों का जो एग्ज़ाम है उसका डेट भी आप लोगों का आ चुका है। तो आप लोगों का एग्ज़ाम तेईस नवंबर से स्टार्ट कर दिया जाएगा। आप लोगों का दो नवंबर से एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया है। और फ्रेंड्स फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों का जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन माध्यम से लिया जाएगा और जितने भी सेमेस्टर और बैक एग्ज़ाम के स्टूडेंट हैं उनका ऑफलाइन माध्यम से पहले की तरह ओ एम आर सीट पर ही उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, तो आप लोग इसे एक लाइक कर लें। साथ में चैनल पर नए हैं ऐसी ही जानकारी चाहते हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नए वीडियो में नए नोटिस के साथ।